नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से पीक एजुकेशन यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने बात की थी HPSSSC द्वारा जो एग्जाम किया करवाया गया था 3 जनवरी 2021 को लेबर इंस्पेक्टर का, उसके जो है फर्स्ट 100 क्वेश्चन पे। नेक्स्ट जो है 101 से हम जो है यहाँ पे आपको बताने वाला है इस वीडियो में। तो देखिए 101 जो है
कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता को दूर किया जा सकता है, किसके द्वारा दूर किया जा सकता है? हंड्रेड एक सौ एक का जो है वो सी होगा, प्रभावित व्यक्तियों को ताज़ा ऑक्सीजन में ले लाके। जीरो जीरो पैथेलेमिया किस विटामिन की कमी से होता है? 102 का जो है वो है ए, विटामिन ए की कमी से। मानव वयस्क में सामान्यतः रक्त आयतन कितना होता है? ये जो है 103 का जो है वो होगा सी, 5 लीटर। यूरिन के स्वर्ण को सर्वदतित करने वाला औषधि क्या कहलाती है? ये जो है 104 का जो राइट आंसर है वो होगा सी, सी होगा डायूरेटिक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 105, सर्दियों में एक मोटे, मोटे शर्ट की अपेक्षा दो पतले शर्ट क्यों, क्यों रख सकते हैं? सर्दियों में एक मोटे शर्ट की अपेक्षा दो पतले शर्ट गर्म क्यों रख सकते हैं? तो 105 का जो राइट आंसर है वो है बी, वायु की परत दो शर्ट के बीच ऊष्मारोधी माध्यम के रूप में कार्य करती है। इंद्रधनुष इसके कारण बनता है। 106 का जो है वो होगा डी, अपवर्तन और आंतरिक परावर्तन द्वारा। 107 का जो है बारिश के दिनों में ध्वनि लंबी दूर तक सुनाई देती है, क्योंकि 107 का जो है बारिश के दिनों में ध्वनि लंबी दूरी तक सुनाई देती है, क्योंकि 107 का जो है वो राइट आंसर होगा वो होगा बी, ध्वनि नम वायु में तेज चलती है। ध्वनि जो है क्या है, नम एयर जो वायु में है वो ज़्यादा मॉइस्चर जो एयर होती है उस पर जो है ज़्यादा तेज चलती है, ज़्यादा स्पीड में चलती है। नेक्स्ट है 108, विद्युत बल्ब में फिलामेंट के टंगस्टन का प्रयोग होता है, क्योंकि 108 का जो है वो होगा डी, इसका गलनांक अति उच्च है। परमाणु रिएक्टर में शीतलक के रूप में किसका प्रयोग होता है? 109 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ए। नेक्स्ट है 110 जो है प्रघात अवशोषक प्राय स्टील के बने होते हैं, क्योंकि 110 का जो है वो सी होगा, क्योंकि इसमें उच्च प्रत्यास्था होती है। भारत का कुल जनसंख्या हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या प्रतिशत हिस्सा है, तो हिमाचल में कितनी प्रतिशत जनसंख्या निवासित करती है? ये करती है 0.57। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? ये जो है 112 का जो है वो होगा सी, लाहौल स्पीति।
क्षेत्रफल के अनुसार पूछा गया था। कौन सा पहाड़ी दर्रा कांगड़ा के को भरमौर से जोड़ता है? कांगड़ा को भरमौर से जो जोड़ता है, एक सौ तेरह का जो राइट आंसर है वो है सी, ए और बी दोनों, सिंगुल दर्रा और इंद्रहार दर्रा दोनों ये जो क्या है कांगड़ा को भरमौर से जोड़ता है। लुनानी ठंडे पानी का सोता हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? स्प्रिंग होता है, सोता का अर्थ जो है वो स्प्रिंग होता है, आप इंग्लिश में पढ़ सकते हैं, हिंदी में थोड़ा मुश्किल भी होते हैं कोई कोई वर्ड समझने के लिए। चौदह का जो है वो है ए, कांगड़ा। नेक्स्ट है धामी घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये जो है धामी घाटी वो जो है वो है 115 का जो है ए होगा, बिलासपुर में। नेक्स्ट है 116 श्री श्रृंग टिंगू झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? श्रृंग टिंगू। तो ये जो है 116 का जो है वो डी होगा, कुल्लू में ही है। नेक्स्ट है बुशेर रियासत की राजधानी किस स्थान पर स्थित है? एक सत्रह का जो है डी ये होगा, कामरूप। भागत राज्य का अंतिम शासक कौन था? भागत राज्य का अंतिम शासक जो है 118 का जो है वो सी था, दुर्गा सिंह। बिलासपुर का पुराना नाम क्या है? बिलासपुर का पुराना नाम जो है 119 का जो है वो होगा एक होगा ब्यासपुर। नेक्स्ट है 120 Dhauladhar mountain is properly now as, Dhauladhar पर्वत को लोकप्रिय रूप से जाना जाता है, किस रूप से जाना जाता है? 120 का जो है डी होगा, मोलक पर्वत। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश का कौन सा मंदिर भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के अधीन संरक्षित स्मारक है? 121 का जो है वो सी होगा, हिडिंबा देवी मंदिर। नेक्स्ट है बाई दोना पाई नारा हिमाचल प्रदेश के किस आंदोलन के दौरान दिया गया? बाई दोना पाई नारा हिमाचल प्रदेश किस आंदोलन में दिया गया था? 122 का जो है वो बी होगा, पझौता आंदोलन में। 123 का जो है जनवरी 26 1948 को हिमाचल प्रदेश की अंतरिम सरकार की अध्यक्षता किसने की थी? 123 का जो है वो बी होगा, शिवानंद रामोल ने। नेक्स्ट है 124 हिमाचल प्रदेश के किस क्रिकेटर ने 1017 मिनट के लिए बैटिंग क्रीज पर रुककर विश्व रिकॉर्ड बनाया था? 1017 मिनट के लिए बैटिंग क्रीज पर रुक के विश्व रिकॉर्ड बनाया था। तो ये था हिमाचल प्रदेश का खिलाड़ी 124 का जो है ए राजीव नैयर। 125 जो है कैरियर पॉइंट यूनिवर्सिटी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर जो है वो स्थित है? इसका जो राइट आंसर है वो है 125 का जो है डी होगा, हमीरपुर। हिमाचल प्रदेश में धौला स्थित जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी योजना कौन सी है? 126 का जो है वो सी होगा, S J B N L.
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस, हिमाचल प्रदेश में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना किस वर्ष जो है वो प्रारंभ की गई थी? एक सौ सत्ताईस का जो है बी होगा, उन्नीस सौ निन्यानवे और दो हज़ार। सांड और शबू हिमाचल प्रदेश के किस जिले के लोक नृत्य है? शाम और शबू। एक सौ अट्ठाईस का जो है वो होगा डी, लाहौल स्पीति के। गोची उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है? एक सौ उनतीस का जो है ए होगा केलांग में। प्रसिद्ध क्रांतिकारी लेखक श्री यशपाल शर्मा हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? एक सौ तीस का जो है वो है ए, हमीरपुर से। नेक्स्ट है, जैसे कोंकणी संबंधित है गोवा में उसी प्रकार डोगरी संबंधित है। जैसे कोंकणी संबंधित है गोवा से उसी प्रकार डोगरी किससे संबंधित है? डोगरी जो है वो एक सौ इकतीस का जो है वो सी होगा, जम्मू कश्मीर से। नेक्स्ट जो है एक सौ बत्तीस, इफ द यदि शब्द कम्युनिकेशन में पहला और दूसरा अक्षर आपस में बदल जाता है, तीसरा और चौथा अक्षर, पांचवा और छोटा अक्षर भी इसी प्रकार आगे आपके दाएं से गणना करने पर दसवां अक्षर कौन सा होगा? तो दसवां अक्षर जो आएगा जब आप इसको हल करेंगे तो 132 का जो होगा वो होगा डी, एन आएगा। एक सौ तैंतीस जो है किसी निश्चित कूट में डिस्कंसन को three five seven nine five zero two one zero के रूप में लिखा जाता है और डी आई डबल पी को थ्री फाइव सिक्स सिक्स के रूप में लिखा जाता है। तो इसी कूट में P I N C N I C को किस नाम से, किस इससे लिखा जाएगा, कूट से लिखा जाएगा? तो एक सौ तैंतीस का जो राइट आंसर है वो था B six five seven zero five seven. Next है, निम्न संख्या श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह खाली स्थान के स्थान पर लगाया, प्रश्नवाचक के स्थान पर क्या आएगा? तो यहाँ पे six eleven twenty one thirty six fifty six, तो प्रश्न बार यहाँ का जो पॉइंट है वो आपको ने क्या है बताना था, यहाँ पे कोट जो आना था। तो एक सौ चौंतीस का जो राइट आंसर यहाँ पे आएगा वो आएगा बी, एट्टी वन आएगा। इनको मैं यहाँ पे सोल्व कर देता पर हमारी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। एक सौ पैंतीस का जो है वो है बी टू आएगा। नेक्स्ट है, एक परिवार के सदस्य छः सदस्य है, ए पिता है, डी का ई दादा है, डी का बी पुत्र वधु है, सी की एफ चाचा है, डी का सी का एफ के साथ क्या संबंध है? एक सौ छत्तीस ब्लड रिलेशन से ये एक सौ छत्तीस का जो है वो डी होगा। डाटा अपर्याप्त है, यानी कि मतलब ये सही नहीं दे रखा, इसमें अशुद्धि है। नेक्स्ट है, यदि पी का अर्थ प्लस, क्यू का अर्थ गुणा, आर का अर्थ प्लस और एस का अर्थ माइनस, तो ये जो संख्या दे रखी है उसका क्या है आंसर क्या निकलेगा? तो एक सौ सैंतीस का जो राइट आंसर आएगा वो आएगा ए ट्वेंटी फाइव। राकेश अपने घर में, घर से प्रस्थान करता है, वो पश्चिम दिशा में दस मीटर चलता है और फिर बीस मीटर दक्षिण दिशा की ओर आगे की ओर जाता है। आगे वो दक्षिण दिशा में बीस मीटर चलता है और अंत में वो अपने घर की ओर मुड़ता है। राकेश किस दिशा में जा रहा है? एक सौ अड़तीस का जो है वो डी होगा, उत्तरी पूर्व दिशा में, नॉर्थ ईस्ट। नेक्स्ट है, जब 2008 में भारत का गणतंत्र दिवस शुक्रवार को मनाया गया तो 2012 में किस दिन मनाया जाएगा? एक सौ उनतालीस का जो है वो है बी, बुधवार को। पाँच लड़के A B C D C D और ई एक पंक्ति में खड़े हैं, डी ई के दाएँ हैं और बी ई के दाएँ हैं, लोकप्रिय लेकिन ए के दाएँ हैं, बी ई के बाएँ हैं लेकिन ए के दाएँ हैं, बी सी के बाएँ हैं, जो सबसे दाएँ खड़ा है कौन मध्यम में खड़ा है? कौन मध्य में खड़ा है? 140 का जो राइट आंसर है वो डी होगा, ई आएगा। सिटिंग प्लानिंग से पूछा गया था। किस भारतीय राज्य ने हाल ही में लोगों को आवश्यक सेवाएँ, स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान करने के लिए मोबाइल वैन धन्वंतरी रथ प्रारंभ किया है? एक सौ इकतालीस का जो है वो बी होगा, गुजरात। नेक्स्ट है, किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने हाल ही में भारत में इट्स बिटवीन यू अभियान प्रारंभ किया है? एक सौ बयालीस का जो है वो होगा ए, व्हाट्सएप प्लेटफॉर्म ने हाल ही में भारत में इट्स बिटवीन यू अभियान। एक स्थान नीमू जो हाल ही में समाचारों में था, किस नदी के तट पर स्थित है? एक स्थान नीमू। एक सौ तैंतालीस का जो होगा वो होगा ए, सिंधु, सिंधु नदी में। स्ट्रिप्ड हेरोस्टिक एंड इलूसिव फ्रिस किस प्रणाली की हाल ही में खोज प्रजाति है? एक सौ चौवालीस का जो है वो होगा सी, तितली। किस देश में हाल ही में संवैधानिक संशोधन के लिए मतदान किया गया जिसके, जिसने इसके राष्ट्रपति को 2036 तक सत्ता में रहने की अनुमति दी है? यह है 145 का जो है वो होगा सी, रूस ने। अब इसका जो प्रधान मतलब राष्ट्रपति बनेगा वो क्या है, एक 2036 तक रहने वाला है।
किस संगठन में ने हाल ही में global education monitoring GEM report जारी की है? तो एक सौ चालीस का जो है वो बी होगा, यूनेस्को। सरकार द्वारा लाए गए taxable floating rate services bonds 2020 की अवधि कितनी है? एक हज़ार इसका जो है एक सौ सैंतालीस का जो है वो सी होगा, सेवन ईयर। नेक्स्ट है यूनाइटेड स्टेट्स की स्पेस एजेंसी नासा ने हाल ही में अपने मुख्यालय को किस अमेरिकी इंजीनियर के नाम पे पुनर्नामित करने की घोषणा की है? ये जो की है वो एक सौ अड़तालीस का जो है वो ए होगा, मेरी डब्ल्यू जैक्सन। नेक्स्ट है कुशीनगर हवाई अड्डा, जिसे हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित किया गया था, किस भारतीय राज्य में स्थित है? कुशीनगर हवाई अड्डा जिसे अंतर्राष्ट्रीय हवा घोषित किया गया उन्नीस सौ उनचास का उत्तर प्रदेश में ही है। नेक्स्ट है हाल ही में कौन फ़िल्म बाजार में भारतीय पवेलियन संयुक्त रूप से सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय और किस भारतीय संगठन द्वारा किया जा रहा है? तो 150 का जो है वो बी होगा, F I C C I. Synonym of gruesome, gruesome जो है इसका सिनोनिम जो होगा एक सौ इक्यावन का जो है वो डी होगा, फॉरगेटफुल। एंटोनमी ऑफ एमनेस्टी एक सौ बावन का जो है वो बी होगा, पनिशमेंट। एक सौ तिरपन correctly spelling word is correct आपको बताना था, तो फिफ्टी थ्री का जो है वो डी होगा, indigenous. One word substitution, a child who stay away from school without any good reason, उसको क्या बोलेंगे? एक सौ चौवन का जो है वो डी होगा, टूरेंट। नेक्स्ट एक सौ पचपन, meaning of the idiom to the set the people people by ear is, set the people by ear is, एक सौ पचपन का जो है वो डी होगा, to excite excite people to quarrel. Next choose the most appropriate option out of four, give alternative A B C and D, filling in the blanks. Next है ही डज नॉट लाइक, एक सौ छप्पन का जो है वो सी होगा, he does not like my doing better. One fifty seven का जो है वो सी होगा, it is better to send for the doctor. One fifty eight we must wait until the invigilator. Next जो है ब्लैंक्स दे रखा है यहाँ पे और द क्वेश्चन पेपर. एक सौ अट्ठावन का जो है वो डी होगा, Give the question paper. He decide to 159 का जो है वो सी होगा। He decide to bind up his affair before leaving the country. I did dash dash is good without was not much. एक सौ साठ का जो है वो बी होगा, बट आएगा यहाँ पे। शुद्ध शब्द है, शुद्ध शब्द है तो एक सौ इकसठ का जो है अब हिंदी सेशन जो है हमारा चल पड़ा है। साठ का जो है वो बी होगा, सॉरी इकसठ, एक सौ इकसठ है ये क्वेश्चन, उसका जो है वो डी होगा, निष्फल। नेक्स्ट है पावक का संधि विच्छेद है, एक सौ बासठ का जो है वो होगा डी, पो प्लस अक पोवक। चा का तत्सम है, चौक का तत्सम क्या है, एक सौ तिरसठ का जो है वो सी होगा, चक्र। सूत का स्त्रीलिंग है, एक सौ चौंसठ का जो है वो डी होगा, सूत का जो है सूता होगा। नारी का बहुवचन जो है एक सौ पैंसठ का जो है वो बी होगा, नारिया। कर्महीन में समास है, एक सौ छियासठ का जो है वो ए होगा, तत्पुरुष। गुरु का भाववाचक संज्ञा जो है वो क्या होगा, एक सौ सतासठ का जो है वो सी होगा, गौर। गुण का विशेषण है सिक्सटी एट का जो है वो होगा सी, गुणी। सावधान में उपसर्ग है वन सिक्सटी नाइन का जो है वो होगा ए, स। उपसर्ग होता है जो आगे लगता है। हिम का पर्यायवाची है लास्ट क्वेश्चन वो है सेवनटीन का जो है वो होगा फर्स्ट, यानी कि तुषार। तो इस तरह से जो है हमारे 170 क्वेश्चन थे। पेपर थोड़ा लंबा था तो हमारा वीडियो थोड़ा लंबा बन गया, कोई कोई स्टूडेंट बहुत थक चुके होंगे, तो अब जो है वो थोड़ा रेस्ट कर सकते हैं।